तो देखो प्यारे बच्चों, इस वाले क्वेश्चन को देखो, एक अच्छा सा क्वेश्चन है। थ्री मास जो है, हर एक का मास एम है, are placed at the three corner equal mass M, ये जो है एम है, placed at the corner of side A square, the force acting on other particle, ये तीन एक और आ गया, मतलब तीन पहले थे एक और आ गया, चार हो गए। तो जब mid point of side A, A side के मिड पॉइंट पर रखा जाता है और सेंटर ऑफ द ट्रायंगल, तो दोनों केस में हमें फोर्स की वैल्यू निकालनी है। तो ये पहला केस है और ये दूसरा केस है। तो देखो दो फोर्स के बीच अट्रैक्शन होता है, ठीक है। तो अगर इस वाले, इस वाले मास को यहाँ रखोगे, ये मिड पॉइंट है, तो ये मास एम है और ये भी मास एम है और ये मास एम है और ये भी मास एम है, तो ये साइड कितना ए, और equilateral triangle है, तो ये वाली लेंथ कितनी हो जाएगी, दिस लेंथ कितनी हो जाएगी, ये वाली लेंथ हो जाएगी ए बाई टू, तो ए भी तो ए बाई टू हो जाएगी, this is also A by two, तो ये भी ए बाई टू आ जाएगा और ए भी ए बाई टू आ जाएगा। तो अगर तुम देखोगे ये वाला ए बाई टू, तो इस मास को जो है, इस वाले मास को कितने मास अट्रैक्ट करेंगे इसका देखो, तो इस मास को ये वाला अट्रैक्ट करेगा इधर, ठीक है, वो उसका नाम मैं रख देता हूँ एफ वन, और इसी मास को तुम देखोगे, इसी मास को तो ए भी तो अट्रैक्ट करेगा, इसी मास को ये, ये, ये भी तो अट्रैक्ट करेगा, तो इसका मैं नाम रख देता हूँ एफ टू, ठीक है। तो ये, ये जो है दो फोर्स एफ वन और एफ टू, तो एफ टू, तो तुम देखोगे ये जो एफ वन और एफ टू है, अच्छा से अगर देखोगे तो एफ वन बराबर है एफ टू बराबर होगा जी एम स्क्वायर, इनके बीच का सेपरेशन ए बाई टू का होल स्क्वायर, तो यह जाएगा G M square over four times A square. तो ये दोनों फोर्स एक पार्टिकल पे ऐसे लग रहे हैं, इक्वल एंड अपोजिट लग रहे हैं भाई, अरे भाई वेक्टर यार, एफ वन और एफ टू, तो इन ये दोनों फोर्स क्या हो गए, एक दूसरे को कैंसिल कर दिए, तो नेट फोर्स कितना आ गया बोलो, तो नेट फोर्स आ गया जीरो। तो अब तुम देखोगे यहाँ पे तो नेट फोर्स तो जीरो आ गया, किसका, इस, इस वाले और इस वाले का फोर्स कैंसिल हो गया, तो बच गया भाई ए वाला, ऊपर वाला बच गया। तो ऊपर वाले ये वाला जो फोर्स है, ऊपर वाला मास, इसको, इसको ऐसे अट्रैक्ट करेगा और वही इस पे लगने वाला नेट फोर्स एफ होगा। और यही, यही जो है, अगर इसकी मैं कैलकुलेशन कर लिया तो मेरा प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा पहला वाला। तो अब इसकी कैलकुलेशन करना हमारा मतलब, अ, जिम्मेदारी बन जाता है, क्योंकि यही तो भाई सोल्यूशन देगा प्यारे बच्चों। तो यहाँ से देखो, तो ये एक मैं ट्रायंगल दोबारा बना लेता हूँ, ये वर्टेक्स पे रखा हुआ है और ये वाला जो है एक मास यहाँ है और एक मास यहाँ है और एक मास यहाँ है, ठीक है। तो इस वाले मास को ये ऊपर वाला मास ऐसे खींच रहा है, ये एंगल कितना है भाई, ये एंगल 60 है, तो ये तो ए बाई टू है और ये ए है, और अगर इनके बीच का सेपरेशन ये वाला ये डिस्टेंस कितना होगा, this distance, how much this distance, तो ये जो डिस्टेंस है उसको मैं एक्स मान लेता हूँ। तो जो फोर्स आ जाएगा इनके बीच वो आ जाएगा इसके और इसके बीच, किसके किसके बीच भाई, ये वाला जो, ये वाला जो मास है, दिस मास, दिस मास और इस मास के बीच जो फोर्स है वो बचा, उसकी वैल्यू आ जाएगी G M square over X का स्क्वायर। एक्स की कैलकुलेशन लगा दो, लग, आ जाओ इस ट्रायंगल में, इस वाले ट्रायंगल में लगा दो, sine, sine sixty, sine sixty perpendicular, ये वाला सामने वाला साइड परपेंडिकुलर है, तो एक्स अपान हाइपोटेन्यूज ए, तो sine sixty root three by two is equal to X upon A. तो यहाँ से एक्स की वैल्यू आ जाएगी, वो आ जाएगी A by root three divided by two. तो ये जब एक्स की वैल्यू यहाँ पर रखोगे तो जो फोर्स आ जाएगा वो आ जाएगा जी एम स्क्वायर और ए आ जाएगा X square, A root three by two का होल स्क्वायर। तो फाइनल सोल्यूशन आ जाएगा, वो आ जाएगा four G M square upon three A square. This is the net solution, this is the value of the net force acting on this particle. तो ये जो नेट फोर्स है ये वाला, तो ये जो है ये फाइनली इसका सोल्यूशन है। तो four G M equal to three A square पहले पार्ट का सोल्यूशन है। पहला तो पार्ट डन हो गया। दूसरा पार्ट देखो सब लोग, दूसरे पार्ट में चलो, दूसरे पार्ट में देखोगे तो दूसरा पार्ट ध्यान से अच्छे से समझना, नहीं तो ये दिक्कत होगी। आ, दूसरा वाला पार्ट बेसिकली अब यहाँ पर जो मास रखा हुआ है तो इस, हाँ, इस ये, ये वाला जो से, ये, ये सेपरेशन मुझे पहले ही निकाल चुका हूँ। हम ये सेपरेशन नहीं निकाला हूँ, मतलब ये सेपरेशन अगर y है तो ये सेपरेशन अगर y है तो ये भी y होगा, तो y ये भी y होगा। तो इक्वल सेपरेशन पे इसको तीन मास खींचेंगे, ये, ये फोर्स F1, F2 और F3 से, मतलब 120 डिग्री पे ये एंगल कितना होगा 120 degree, how much this angle is 120, ये एंगल कितना होगा 120। मतलब कुल मिला के अगर मैं यहाँ ड्रा करता हूँ और अच्छे से अगर मैं ड्रा करता हूँ तो पार्ट बी को अगर देखोगे तो पार्ट बी अपना ऐसे आ जाएगा। तो यहाँ तुम देखोगे पार्ट बी वाले को, तो एक मास यहाँ है और एक मास यहाँ है और एक मास यहाँ है। तो ये जो सेंटर पर मास रखा हुआ है, इस सेंटर वाले मास को ठीक है, ये तीनों खींचेंगे यार, ठीक है। तो अगर ये तीनों पुल करेंगे तो यहाँ से ये जो पुल कर रहा है इसकी जो वैल्यू है, और ये जो ऊपर पुल कर रहा है इसकी वैल्यू, और ये जो नीचे इधर पुल कर रहा है जो मतलब इसकी वैल्यू, ये तीनों मैग्नीट्यूड में बराबर होंगे और ये एंगल 120 है। तो फिजिक्स में याद रखो equal number of vector equal magnitude के एक ही डिग्री पे लगते हैं तो उनका रिजल्टेंट कितना होता है भाई, ज़ीरो, ठीक है। अगर ऐसे खुश नहीं हो तो प्रॉब्लम तो हो गया, ऐसे खुश नहीं हो तो एफ, एफ की वैल्यू निकाल लो। ए वाली एफ की वैल्यू कैसे निकाल सकते हो, ये वाला सेपरेशन निकालो इक्विलेटरल ट्रायंगल के केस में, हाँ इक्विलेटरल ट्रायंगल के केस में ये वाली वैल्यू निकाल लो तो तुम्हें पता चल जाएगा। ये ट्रायंगल है तो ये एंगल कितना हो जाएगा, ये यहाँ पे एक मास एम है और यहाँ पर एक मास एम है, तो यहाँ तुम देखोगे इतना करने की ज़रूरत नहीं है, पहले ये डिस्टेंस मुझे चाहिए, इसको मैं वाई मान लेता हूँ। ये एंगल कितना है बोलो, 30 डिग्री, क्योंकि ये पूरा कितना था 60 डिग्री, और ये सामने वाली साइड ए बाई टू है, तो सामने वाली साइड ए बाई टू है, तो इनके बीच जो लगने वाला जो फोर्स है उस फोर्स की जो वैल्यू है वो उस पर ऐसे आ रहा है, ऐसे आ रहा है, इसकी वैल्यू मैं निकाल रहा हूँ। तो ये निकालने के लिए हम लगा देते हैं कॉस थर्टी, साइड निकाल लेते हैं cos thirty B by H, तो बी बाई एच, एच की वैल्यू कितनी है वाई, तो इस, इस वाले ट्रायंगल में आ जाओ, इस वाले राइट एंगल ट्रायंगल में आ जाओ, इस वाले ट्रायंगल में, तो कॉस सिक्सटी साइन थर्टी, तो one by two is equal to cos thirty sine sixty root three by two, तो root three by two A by two और वाई, तो टू ने टू को ख़त्म कर दिया, तो यहाँ पे जो वाई की वैल्यू आ जाएगी वो आ जाएगी ए बाई रूट थ्री, तो ए बाई रूट थ्री तो वाई की वैल्यू आ जाएगी। तो अब जो एफ वन और एफ टू, जो एफ वन एफ टू और एफ थ्री जो मैग्नीट्यूड में बराबर है, इनकी वैल्यू आ जाएगी G M square over Y का स्क्वायर, वाई का स्क्वायर बोले तो, तो जी एम स्क्वायर और थ्री अपॉन ए, तो ये मैग्नीट्यूड में आएंगे। और अगर इनका रिजल्टेंट लोगे अब, ठीक है भाई, अगर रिजल्टेंट लोगे तो देखो यहाँ एफ वन इधर आ रहा है और F two one twenty degree पर इधर आ रहा है और एफ थ्री इधर आ रहा है, तीनों का अट्रैक्शन मैग्नीट्यूड में तीनों बराबर है। ये कितना है 120 डिग्री, ये कितना है 120 डिग्री और ये कितना है 120 डिग्री। अब इन दोनों का रिजल्टेंट, इन दोनों का रिजल्टेंट निकाल के देखो, तो इन दोनों का रिजल्टेंट अगर निकालोगे तो इन दोनों के रिजल्टेंट का मैं नाम दे देता हूँ एफ, तो इस एफ की वैल्यू आ जाएगी F one square plus F two square plus two times F one F two cos one twenty अंडर रूट। अब कॉस 120 क्या होता है भाई, तो एफ वन एफ टू बराबर है, तो two F one F two plus two F one square plus cos one twenty की value minus one by two होती है अंडर रूट। तो इसका मतलब ये हुआ कि इस टू ने इस टू को ख़त्म कर दिया, मतलब एफ वन आ गया, मतलब ये आ जाएगा three G M square over A का स्क्वायर, ये हाँ स्क्वायर मेरा छूट गया, छूटेगा नहीं, तो ये एफ आ गया। तो देख रहे हो इन दोनों का रिजल्टेंट कितना आ गया, एफ। तो यहाँ पर अब ये जो पॉइंट मास दिख रहा था, ये पॉइंट मास, उसके ऊपर अब ऐसे फोर्स लगने लगेगा, इधर लगा एफ थ्री और इधर लगा इन दोनों का रिजल्टेंट एफ, ठीक है। और ये एफ थ्री की वैल्यू भी कितना है, three G M square A square, और एफ जो आया वो भी three G M square A square आया। तो एक दूसरे को ये क्या करेंगे, कैंसिल कर देंगे और स्टील नेट फोर्स ज़ीरो आ जाएगा, ठीक है। तो वैसे भी बाई सिमेट्री याद रखो, ठीक है, बाई सिमेट्री याद रखो कि अगर एक ट्रायंगल है, ठीक है, और एक ट्रायंगल है या कोई रेक्टेंगल है इस टाइप से, नहीं समझे, तो बाई सिमेट्री अगर याद रखोगे तो ये ज़्यादा तुम्हें मतलब अच्छे तरीके से पकड़ में आएगा कि अगर एक ट्रायंगल है या कोई भी है, तो अगर इसके यहाँ पर, यहाँ पर एम मास है, यहाँ पर एम मास है और यहाँ पर एम मास है, यहाँ पर मास है, यहाँ पर मास है, यहाँ पर मास है, तो यहाँ पर मास है, ये सारे एम एम के हैं, ठीक है। तो जो सेंट्राइड पे, जो सेंटर पे एम मास रखोगे और यहाँ पर जो सेंटर पे एम मास रखोगे, इस वाले पे ये फोर्स फील ही नहीं करेगा, नेट फोर्स ज़ीरो फील करेगा। क्यों? क्योंकि इक्वल एंगल पे वेक्टर आएँगे। Thanks for watching this video.